नमस्कार मित्रों, स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel Jaiswal coaching centre पर। मैं आपके साथ दोस्तों Vijaysir. दोस्तों यह वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, शिक्षक बनने की तैयारी कर रहे हैं, कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, तो ये समझ लीजिए ये जान है, शिक्षक की जान है यह वीडियो। क्योंकि आप लोगों को पता है दोस्तों कि पर्यावरण के जो प्रमुख आंदोलन है, यहाँ से आपके पाँच से दस नंबर भी पूछे जा सकते हैं। पाँच नंबर से दस प्रश्न तक पूछे जा सकते हैं पर्यावरण के प्रमुख आंदोलन से। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो भी आपके आंदोलन है, पाँच छः आंदोलन जो भी बेस्ट है उनको डिटेल के साथ जानेंगे। इसके बाद और इनके प्रणेता कौन है, शुरुआत कहाँ से हुआ, किस राज्य से हुआ, किस गांव से हुआ, पूरा कंक्लूजन हम बताने वाले हैं दोस्तों। तो वीडियो को अंत तक बने रहें और अच्छे तरीके से समझें और टेलीग्राम ज्वाइन करें, सर्च करें Jaiswal Coaching Center और आपको फ्री पीडीएफ फाइल नोट्स भी प्राप्त करें। तो दोस्तों हम बात करेंगे पूरा डिटेल के साथ, आई आज कोई ऑप्शन नहीं रहेगा। तो यहाँ पर पहला जो आंदोलन आता है दोस्तों आपका प्रमुख पर्यावरण आंदोलनों में से बिश्नोई आंदोलन आता है दोस्तों। बिश्नोई आंदोलन के यह बार प्रत्येक बार आपके एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि इसके प्रणेता कौन रहे, इसके प्रणेता कौन रहे यह पूछा जाता है। तो आपको क्या करना है, इनके प्रणेता जो हैं संत जम्भो जी रहे हैं। अगर आपको नोट करना है तो पेन और कॉपी भी उठा सकते हैं। वैसे मैं पीडीएफ फाइल आपको टेलीग्राम पे अपलोड कर दूंगा, आप लोग देख सकते हैं। प्रणेता कौन है भैया, तो संत कौन है, जम्भो जी रहे हैं। और किस राज्य में, भारत के कौन से राज्य में आपका बिश्नोई आंदोलन चलाया गया था, एग्जाम में आ गया तो करना भैया राजस्थान। कौन सा ऐसा राज्य है, राजस्थान। राजस्थान देश का सबसे बड़ा राज्य माना जाता है क्षेत्रफल की दृष्टि से। और अगर बात करें क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है राजस्थान है। सभी लोग, और जनसंख्या की दृष्टि से आपका कौन हो जाएगा, सभी लोग कमेंट करेंगे, जनसंख्या की दृष्टि से आपका उत्तर प्रदेश हो जाएगा। ठीक है, तो बिश्नोई आंदोलन आपके कहाँ, राजस्थान से प्रारंभ किया गया था। और खिजड़ी गांव के बिश्नोई, खिजड़ी शब्द बहुत आता है, खिजड़ी, खिजड़ी गांव क्यों शब्द आता है, क्योंकि वहां पर बहुत सारे वृक्षों खिजड़ी वृक्ष पाए जाते हैं। और ये जो वृक्ष होते हैं यह आपके पत्तियों के, के लिए यानी कि पशुओं पशु पक्षियों के लिए काम आते हैं और इसकी दवाई भी बनती है। तो खिजड़ी गांव क्या है, बिश्नोई ने, बिश्नोई समाज के द्वारा चलाया गया था। ये भी बहुत बार प्रश्न आता है, बिश्नोई आंदोलन किसके द्वारा चलाया गया, तो बिश्नोई समाज के द्वारा चलाया गया, इसलिए यहाँ पर बिश्नोई आंदोलन का नाम दिया गया था। तो यहाँ पर बिश्नोई जो समाज है इन्होंने तीन बेटियों सहित अपने प्राणों की बलि दी थी। यह बार भी प्रश्न कई बार आ सकता है क्योंकि अब गहराई से प्रश्न पूछे जाएंगे। तो बिश्नोई समाज ने तीन बेटियों सहित अपने प्राणों की बलि दी थी, ये भी प्रश्न आता है, तो इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और बिश्नोई आंदोलन में आपके संत भोजी ने कितने नियम बनाए थे, तो टोटल आपका उनतीस यानी कि उनतीस नियम बनाए थे अपने। ठीक है, सभी के अपने अपने नियम होते हैं। तो संत जम्भो जी हैं जो आपके, उन्होंने उनतीस नियम बनाए थे। ये प्रश्न आपके एग्जाम में आते हैं।
तो दोस्तों अगर डिटेल सहित आया हो, वीडियो पसंद आया तो एक बार लाइक कर दीजिएगा, दिल से लाइक कीजिएगा, बिल्कुल जो भी करिए दिल से करिए, सुकून मिलता है दोस्तों। नेक्स्ट आपका है आंदोलन चिपको आंदोलन। चिपको आंदोलन की अगर बात करें दोस्तों, चिपको आंदोलन के प्रणेता कौन है? अगर प्रणेता आता है तो श्री चंडी प्रसाद भट्ट जी हैं, ये आपको नोट कर लेना है। अगर प्रणेता आता है, आपने बहुत नाम सुना होगा चिपको आंदोलन में सुंदरलाल बहुगुणा, जो आपकी एग्जाम में पूछा जाता था। तो सहायक रहे हैं आपके सुंदरलाल बहुगुणा, कामरेड गोविंद और गौरा देवी। गौरा देवी का भी आपने नाम सुना होगा। तो ये आपके तीन नाम इन्होंने सहायता की थी, लेकिन जो प्रणेता रहे हैं, जिन्होंने आवाज उठाई थी, तो बिल्कुल श्री चंडी प्रसाद भट्ट जी हैं। और इनके सहायक कौन रहे हैं? सुंदरलाल बहुगुणा, कामरेड गोविंद और गौरा देवी। ये आपको नोट कर लेना है। और किस सन में यह शुरुआत की गई थी दोस्तों? तो यह 1973 में। ये बहुत बार सन दोस्तों पूछा जाता है कि चिपको आंदोलन की शुरुआत किस वर्ष में हुई, तो आपको 1973 में हुई, 1973 में। और स्थान पर स्थान क्या है? वर्तमान में उत्तराखंड के चमोली जिला के गोपेश्वर गांव और रेणी गांव। रेणी गांव बहुत बार दोस्तों पूछा गया है। रेणी गांव चमोली जिला है और रेणी गांव, रेणी गांव संबंधित है। और उन्नीस सौ सतासी के समय में जीविका पुरस्कार भी दिया गया था। उन्नीस सौ सतासी में रेणी गांव को क्या है, सम, जीविका पुरस्कार भी मिला था। कब? उन्नीस सौ सतासी में, ये भी नोट कर लीजिएगा। और सुंदरलाल बहुगुणा ने टिहरी बांध आंदोलन के जनक है। ये आपकी एग्जाम में आ सकता है कि टिहरी बांध आंदोलन के जनक कौन हैं, तो आपके सुंदरलाल बहुगुणा जी हैं। नोट कर लीजिएगा, बहुत ही वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों कि टिहरी बांध के जो आंदोलन चलाया गया था उसके जनक कौन रहे हैं, तो वह आपके सुंदरलाल बहुगुणा रहे हैं। तो पूरा डिटेल के साथ एकदम सच्चाई से एनसीईआरटी का पैटर्न उठाकर टाइप करके आपके सामने पेश कर रहे हैं। इस मेहनत को आप बिल्कुल लाइक और जरूर शेयर करें। दूसरा आता है दोस्तों, तीसरा आएगा आपका अप्पिको आंदोलन। चिपको और अप्पिको आंदोलन जो है आपको नाम में ऐसे लगता होगा, लेकिन ये इनके अलग-अलग हैं, कंडीशन अलग है, इनके प्रणेता अलग हैं, इनके स्थान अलग है, इनका सन अलग है, इनका नारा भी है। यहाँ पे पूरा डिटेल के साथ जानते हैं। देखिए दोस्तों, अप्पिको आंदोलन की अगर बात करें तो ये इनके, इनके प्रणेता कौन है, तो पांडुरंग हेगड़े हैं। श्री पांडुरंग हेगड़े जी अप्पिको आंदोलन के प्रणेता रहे। तो प्रणेता तो सभी के आना चाहिए भैया, शिक्षक बनने जा रहे हैं, इतना तो प्रश्न इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यह आपके एनसीईआरटी के पैटर्न में है। और एनसीईआरटी के पैटर्न में चाहे संविदा शिक्षक की बात करूं, चाहे C TET, UP TET, TT, REET exam, कोई भी टेट का एग्जाम हो, यह सभी के लिए कंपलसरी आपका कोर्स है, सिलेबस है दोस्तों। और स्थान की अगर बात करें कि अप्पिको आंदोलन जो है कर्नाटक के उत्तर कन्नड़ क्षेत्र में आता है। कहाँ पर आता है? कर्नाटक के उत्तर कन्नड़ क्षेत्र में आता है। और कब शुरुआत किया गया था अप्पिको आंदोलन? तो 1983 में किया गया था। उन्नीस सौ तिरासी में अप्पिको आंदोलन की शुरुआत की गई थी। और अप्पिको आंदोलन में एक नारा भी दिया गया था, बचाओ बेलेसु मत्तु बलेसु।
ठीक है, क्योंकि कर्नाटक में कन्नड़ भाषा में यह नारा है बच बचाओ बेलेसु मत बलिसु। ये भी आ सकता है कि यह नारा किस आंदोलन में दिया गया था, आपके अप्पिको आंदोलन में दिया गया था। ठीक है, तो इसके साथ ही बचाओ बढ़ाओ और कान मिलाओ, क्या है, बचाओ बढ़ाओ और कान मिलाओ, ये नारे थे। और चिपको आंदोलन उत्तर भारत में अप्पिको आंदोलन यानी कि दक्षिण भारत में जाना जाता है। ये आपको नोट कर लेना है कि चिपको आंदोलन को उत्तर भारत में अप्पिको आंदोलन के नाम से जाना जाता है। चिपको आंदोलन जो है, ठीक है, उत्तर भारत में अप्पिको आंदोलन के नाम से जाना जाता है। तो ये सभी लोग कंफ्यूजन वाला प्रश्न है, तो ये ऐसे प्रश्न आपकी एग्जाम में आते रहते हैं और आते भी हैं दोस्तों। और आपका जो आता है आपका नेक्स्ट साइलेंट घाटी आंदोलन, ये भी आपके एग्जाम में पूछा जाता है। पर्यावरण का बेस्ट यहाँ पे पार्ट है दोस्तों साइलेंट घाटी आंदोलन। साइलेंट घाटी आंदोलन की शुरुआत 1973 में की गई थी, 1973 में किया गया था। और स्थान यहाँ पे के है केरल के कुंती पूंछ नदी में किया गया था। ठीक है, घाटी यह है, घाटी शब्द आप समझ लीजिएगा, यह केरल के कुंती पूंछ पूंछ नदी में किया गया था। और आपके कुंदेर मुख जल विद्युत परियोजना भी आपका यहीं पर है। क्या है, कुंदेर मुख जल विद्युत परियोजना अगर आ जाए तो केरल में है, कुंती पूंछ नदी पर है। और घाटी को साइलेंट वैली राष्ट्रीय पार्क के नाम से भी जाना जाता है। जो आपकी साइलेंट घाटी आंदोलन किया गया था, ये आपका राष्ट्रीय पार्क भी है, साइलेंट वैली राष्ट्रीय पार्क के नाम से जाना जाता है, जो आपके पालक्कड़ जिला में है। क्या है, पलक्कड़ जिला में है, <clears throat> जो कि आपके केरल राज्य में घोषित है। तो ये भी इंपॉर्टेंट पूरे फैक्ट हैं। नेक्स्ट यहाँ पे अगला आंदोलन है दोस्तों नर्मदा आंदोलन। बहुत बार इस में एग्जाम में पूछा गया है नर्मदा आंदोलन, नर्मदा बचाओ आंदोलन चलाया गया था। कब चलाया गया था? 1989 में, यानी कि उन्नीस सौ नवासी में आपका नर्मदा बचाओ आंदोलन चलाया गया। इसके प्रणेता आपके मेधा पाटेकर रहे हैं। सहायक कौन है? अंध आपका अरुंधति राय रहे हैं, बाबा आमटे एवं अनिल पटेल। बाबा आमटे आपने बहुत नाम सुना होगा। इनमें से कोई भी अगर ऑप्शन आ जाता है नर्मदा बचाओ आंदोलन से रिलेटेड सभी हैं, अगर मुख्य रूप से प्रणेता आता है तो मेधा पाटेकर ऑप्शन है तो मेधा पाटकर ऑप्शन मारिएगा, वरना आपके अनिरुद्ध, ठीक है, अरुंधति राय हो गए, बाबा आमटे हो गए, अनिल पटेल, ये तीनों आपके हैं, ठीक है, सहायक हो जाएंगे <clears throat> नर्मदा बचाओ नर्मदा बचाओ आंदोलन के। और नर्मदा नदी के ऊपर बनाई जा रही जो बहुउद्देशीय बांध परियोजना भी आपका चलाया गया है, ठीक है। बांध परियोजना कहाँ बना है? बहुउद्देशीय बांध परियोजना नर्मदा नदी के ऊपर बनाई जा रही है, ये ये भी आपका हो गया। और इसके साथ ही दोस्तों अगला आता है जो जंगल बचाओ आंदोलन, इससे भी प्रश्न आपकी एग्जाम में आते हैं। सभी मोस्ट यहाँ पे पूरा कंक्लूजन लेके आएंगे, मोस्ट यहाँ पे पूरा परफेक्ट आपका एनसीईआरटी के पैटर्न पर जो बिल्कुल आना है, यहीं से आते हैं प्रश्न, यहीं से बनते हैं और यहीं से ऑप्शन बनाया जाता है दोस्तों। तो जब हम पूरा यहाँ पे आपका कंक्लूजन पढ़ लेंगे तो भैया हमें ऑप्शन को भी बन बन, बन ही बात जाता है, कोई इसमें कंफ्यूज नहीं रहता दोस्तों।
क्योंकि हम डिटेल के साथ बता रहे हैं आप लोगों को। तो आज ही हमारे Jaiswal Coaching Center को जरूर यहाँ पे ज्वाइन करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ऑल सब्जेक्ट के आपको वीडियो मिलते रहेंगे। अब दोस्तों बात आती जंगल बचाओ आंदोलन की शुरुआत कब कहाँ की गई, तो आपके झारखंड में की गई थी। कहाँ किया गया था जंगल बचाओ आंदोलन की शुरुआत? झारखंड में किया गया था। इससे कम प्रश्न आते हैं। और साल आपके जंगल बचाओ आंदोलन जो है झारखंड में, इसमें ए, सबसे ज़्यादा जो वृक्ष हैं आपके साल और क्या है सागौन के पेड़ हैं। सिंह भूमि की क्षेत्र है, कई बार आ जाता है। जंगल बचाओ आंदोलन किस पर, ए, कौन से क्षेत्र पर किया गया था, तो सिंह भूमि के क्षेत्र पर किया गया था। जंगल बचाओ आंदोलन में कौन कौन से वृक्ष थे, तो साल के वृक्ष की जगह सागौन के पेड़ यहाँ पे लगे थे। क्या साल के वृक्ष की जगह सागौन के पेड़ लगाए गए जा रहे थे, इसीलिए जंगल बचाओ आंदोलन किया गया था। इसी के साथ दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और एक बार दिल से लाइक कीजिएगा। और आते हैं जंगल बचाओ आंदोलन का मैंने आपको बता ही दिया पूरा डिटेल के साथ। और इसके साथ जानते हैं और दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जो आपकी एग्जाम में पूछे गए हैं, तो मैंने सोचा इसको भी आप लोगों के सामने डिस्कस करना चाहिए, क्योंकि हमारा दोस्तों उद्देश्य है शिक्षा जगत का चैनल है, तो हमारा हित हमारा क्या है इच्छा, राष्ट्र हित में शिक्षा है। बिल्कुल दोस्तों बात करेंगे मिट्टी बचाओ आंदोलन की शुरुआत कौन है, बाबा आमटे हैं। कहाँ पर? होशंगाबाद जो कि मध्य प्रदेश में शुरुआत किया गया था। मिट्टी बचाओ आंदोलन के प्रणेता बाबा आमटे रहे हैं। शुरुआत मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले से हुआ था। फिर आता सेकंड गंगा मुक्ति आंदोलन जो कि इनके प्रणेता अनिल प्रकाश जी हैं और यह भागलपुर बिहार से संबंधित है, ये आपको नोट कर लेना है। फिर तीसरा आता है बम्बई बचाओ आंदोलन, ये भैया कहाँ पर है? बम्बई समिति, जो बम्बई समिति बनी है उसके द्वारा किया गया था और बम्बई महाराष्ट्र से ही शुरुआत किया गया था। चौथा है आपका पानी रोको आंदोलन की शुरुआत के प्रणय, ये दोस्तों बहुत बार आपकी एग्जाम में पूछा गया है, सी टेट की बात करूं, यूपेट की या वर्ग एक दो की बात करूं, इनमें पूछा गया प्रश्न है, या रीट एग्जाम की बात करूं तो पानी रोको आंदोलन राजेंद्र, इनके प्रणेता राजेंद्र सिंह रहे हैं और ये आपके राज से राजेंद्र आता है, राज से राजस्थान आता है, ये आपको नोट कर लेना। पानी रोको आंदोलन डबल आर नोट कर लीजिए, ठीक है। अगर पानी रोको आंदोलन आ गया तो डबल आर आपको लगा देना है, एक से राज राजेंद्र सिंह हो जाएंगे, एक से राजस्थान, क्योंकि आपको पता है राजस्थान राज्य ऐसा है जहाँ पर पानी की अधिकता, मात, अधिक मात्रा सॉरी कम, कमी रहती है, पानी की अधिक मात्रा में कमी रहती है, तो आपका पानी रोको, इसीलिए पानी रोको आंदोलन चलाया गया था। इनके प्रणेता राजा राजेंद्र सिंह जी रहे हैं और आपके इनके कौन से राज्य राजस्थान रहा। तो ये रहा दोस्तों। और आपके शिक्षक भर्ती परीक्षा में बेहतर स्कोर करना है दोस्तों, और मध्य प्रदेश का नंबर वन चैनल बन चुका है 2020 का। आप लोगों का प्यार और स्नेह इतना दोस्तों मिल रहा है कि हम लोग अब क्या करें, खुशी का ठिकाना नहीं है कि मेहनत भी कर रहे हैं, ये हमें पता है दोस्तों। तो आज ही जरूर सब्सक्राइब करें, जितने भी आपके रिलेटेड है रिलेशन में शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो बेस्ट आपका है Jaiswal Coaching Center, जो आपके एग्जाम के पैटर्न के अनुसार यहाँ पे प्रश्न आते हैं। तो सरकारी शिक्षक बनो और Jaiswal Coaching Center को ज्वाइन करो। धन्यवाद सभी मित्रों को, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। धन्यवाद साथियों।